हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे फलों, फसलों और सब्जियों के जो कुछ रोगों के बारे में, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हैं और परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। तो इसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले खैरा रोग धान में होता है, रक्त रोग गेहूं में होता है, वंची टॉप रोग केला में होता है, मार्स रोग मैग्नीज की कमी के कारण होता है और यह मटर में होता है। लाल सड़न रोग कवक की किससे होता है, जो कि गन्ने में होता है। उसी तरह से आपको चित्र में दिख रहा है, ये गन्ने पे रेड रॉट नाम का रोग है, जो कि जो गन्ना है उस पर लाल लाल चित्तियाँ पड़ जाती हैं। तो गन्ने का दूसरा रोग है रेड रोग। मूंगफली में टिक्का रोग होता है, जो कि जिंक की कमी के कारण होता है। धान में होता है ब्लास्ट रोग और बाजरा में होता है हरित बाली रोग। सेब में होता है अग्नि नीरजा रोग और आलू में होता है ब्लैक हट रोग, जो कि ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है। आपको चित्र में अभी दिखाई दे रहा है कि बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के आलू पे जो काले-काले चित्तियाँ पड़ रखी हैं, वे सब ऑक्सीजन की कमी के कारण हो रही हैं और इसे ब्लैक हट रोग कहते हैं। इसके बाद नींबू लेमन जो है उसमें डाईबैक रोग होता है, जिससे कि इसकी जो पत्तियां होती हैं वो पीली पड़ जाती हैं, जो फल होते हैं उनका वे कम रसदार होने लगते हैं और फल का साइज भी कम होने लगता है। अगला है गाजर। गाजर में जो होता है वह कोटर स्पॉट रोग होता है। मक्का जो है उसमें वाइट बड रोग होता है, जो कि जिंक की कमी के कारण होता है। चुकंदर जो है उसमें हर रट रॉट रोग होता है। जो फूल गोभी है उसमें ब्राउनिंग रोग होता है। जो गेहूं है, गेहूं में टुंडू रोग होता है और भिंडी में पीला येलो वैन मोजेक रोग होता है, जो कि विषाणु से होता है। इसके बाद लास्ट है बाजरा। बाजरा में है इरगाट रोग, जो कि कवक से होता है। दोस्तों, मैंने यहाँ पे मेंशन किए हैं कुछ ही महत्वपूर्ण फसलें, फल, यही परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। Thank you.